Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी Emergency के बारे में। Emergency क्या होती है, हम Emergency प्रिपेयर्डनेस कैसे करते हैं, उसकी कैसे प्लानिंग करें कि जिसकी वजह से हम Emergency सिचुएशन को टैकल कर सकें, और हम कैसी प्रिवेंशन दें जिसकी वजह से ऐसी Emergency सिचुएशन क्रिएट ही ना हो पाए, ऐसी कोई एक्सीडेंट ही ना हो जिसकी वजह से हमें Emergency planning करना पड़े। उसे प्रिवेंशन हम कैसे दिला सकते हैं उसके ऊपर फोकस करेंगे। तो ऐसे क्या पॉइंट्स हैं, हम कैसे सिचुएशन को टैकल करें, इसमें हम क्या-क्या प्रिपेयर्डनेस करें जिसकी वजह से हम इस सिचुएशन से बच सकें, तो इनके बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो Emergency क्या होता है। Emergency एक ऐसी सिचुएशन है जो अचानक से आ जाए, ठीक है, इमीडिएटली वो अचानक से आ जाए और वो कुछ भी हो सकता है। मतलब वो हो सकता है हमें कितना भी नुकसान पहुंचा सकती है। मतलब क्या होता है ना कि मान लीजिए वो एक्सीडेंट के रूप में Emergency, मान लीजिए आग लग गई, अब हमें Emergency चाहिए ना, तो हमें क्या करना होगा, हमें प्रिपेयर्डनेस करनी होगी। Emergency जो है उसको टैकल करने के लिए लोगों को भी तो तैयार करना होगा ना, एक Emergency टीम भी तो तैयार करनी होगी ना जिस पे वो वर्क कर सकें, जो भी Emergency आई है उस पर वो आके काम कर सकें, वो पूरी तरीके से ट्रेंड हो के इस चीज़ से वो लड़ सकें। तो इसके बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो Emergency planning अगर हम कर रहे हैं तो हमें सारी चीज़ों पर ध्यान देना होगा कि हम किस, हमारे वर्क प्लेस पे ऐसे कौन-कौन से एक्सीडेंट हो सकते हैं। उसके बाद कितनी रिस्क है वहाँ पे कि एक्सीडेंट होने की कितनी रिस्क है, उन सबको आइडेंटिफाई करना और हैज़ार्ड्स आइडेंटिफाई करना कि इस तरीके के हैज़ार्ड है तो इस तरीके की रिस्क आ सकती हैं और एक्सीडेंट हो सकते हैं, उन सबको देखना। उसके बाद जब हम प्लानिंग करते हैं तो सबसे पहले हमारा मेन फोकस रहता है प्रिवेंशन पे कि हम कैसे ऐसी प्रिवेंशन दिलाएं जिसकी वजह से ये जो हैज़ार्ड है जिसके कारण एक्सीडेंट हो, हो सकता है उसको हम रोक सकें, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे वो मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारी जो भी जगह है, जो भी वर्क प्लेस है, उस पर हम क्या करेंगे, कुछ लोग ऐसे ट्रेंड करेंगे जैसे कि मान लीजिए आग लगी है, आग लग सकती है हमारे वर्क प्लेस पे, तो उससे पहले प्रिवेंशंस में हम क्या लेंगे, हम स्मोक डिटेक्टर लगाएंगे, हीट डिटेक्टर लगाएंगे, फायर अलार्म लगाएंगे, अपने एक्सटिंग्विशर्स तैयार रखेंगे, स्प्रिंकलर सिस्टम लगाएंगे, जो भी फायर फाइटिंग के इक्विपमेंट हैं वो सारे तैयार करके रखेंगे। हाइड्रेंट पॉइंट हमारे कहाँ कहाँ हैं ये भी मेंशन हम करेंगे किसमें, जो भी इवैक्यूएशन प्लान हम बनाएंगे वहाँ पे फायर हाइड्रेंट पॉइंट भी इंक्लूड करेंगे, ठीक है। और उसके बाद हम जो भी हमारे इक्विपमेंट हैं उनको पूरा पूरा लगे हुए होने चाहिए और उनकी क्या बनेगी, मंथली रिपोर्ट तैयार होती है और इसमें रेगुलर टेस्टिंग करनी पड़ती है, ठीक है। जिससे कि Emergency planning जो कर रहे हैं उससे पहले हम प्रिवेंशन के लिए ये सारे स्टेप्स लेंगे।
तो जो मंथली रिपोर्ट जाएगी उसमें सब कुछ मेंशन होगा कि हाँ हमारे यहाँ रेगुलर टेस्टिंग होती है, ठीक है। फिर उसके बाद ये तो हो गया प्रिवेंशन कि हमारे पास ये ये इक्विपमेंट है, हमने इनकी रेगुलर चेकिंग की, ये वर्किंग कंडीशन में है, क्योंकि उनका वर्किंग कंडीशन में होना बहुत ज़रूरी है। तो ये तो बात हो गई इक्विपमेंट्स की। अब हमें एक टीम भी तो तैयार करनी पड़ेगी ना, तो हम टीम के लिए क्या करेंगे? टीम तैयार करने के लिए हम उसे सारे इक्विपमेंट से पहली बात तो इंट्रोड्यूस कराएंगे, वो इंट्रोड्यूस हो जाता है, उसके बाद उन्हें देंगे ट्रेनिंग, उनसे मॉक ड्रिल करवाएंगे रोज़, जिसके, जिससे क्या होगा वो ट्रेंड हो पाएंगे कोई भी emergency situation को, फायर से रिलेटेड कोई भी emergency situation को टैकल करने के लिए, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले हम fire safety plan तैयार करेंगे। तो उसमें क्या रहेगा, हमारे साइट प्लान रहेगा, उसमें क्या रहेगा, जो भी हमारा फ्लोर है, फ्लोर प्लान्स क्लियरली हमको पोस्टेड करने होंगे। जो भी हम इवैक्यूएशन प्लान बनाएंगे उसमें फ्लोर प्लान एकदम क्लियरली दिखने चाहिए कि ये रास्ता यहाँ को जाता है, यहाँ से आप भाग के जा सकते हैं, आ-, आग लगी है तो आप जो भी सीढ़ियाँ हैं उन्हीं का यूज़ करें, एटलीस्ट टू स्टेयर केसेस होनी चाहिए जो भी बिल्डिंग में हैं आप। तो ये सारी चीज़ें उसमें रहती हैं। सेफ़ एरिया हमें पता होना चाहिए, इवैक्यूएशन प्लान में बिल्कुल इंक्लूड होना चाहिए। ये अलार्म पुलिंग स्टेशन का है, मतलब फायर अलार्म जो रहता है वो कहाँ पे लगा हुआ है, एक्सटिंग्विशर कहाँ पे रेगुलर रखे हुए हैं, लगे हुए हैं, ठीक है। और फिर फर्स्ट एड एरिया किधर है, ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड होनी चाहिए। असेंबली पॉइंट कहाँ है आपका, ये सारी चीज़ें क्या है इंक्लूड होनी चाहिए। जो भी वर्कर्स हैं, जो जितने भी लोग हैं आपकी इंडस्ट्री में, उन सबको पता होना चाहिए और वो ट्रेंड होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बोला था कि ड्रिल करानी होगी हमें, मॉक ड्रिल्स करानी होंगी, तो वो क्या हमारी इमरजेंसी टीम के लिए करानी होगी। इमरजेंसी टीम हम तैयार करेंगे तो उसके लिए मॉक ड्रिल करानी होगी, तो वो मैं आपको बताती हूँ। अब देखिए, आग जो है वो तो कहीं भी लग सकती है ना, तो हमें हर जगह के लिए, जैसे कि मान लीजिए वो कोई भी बिल्डिंग हो, स्कूल हो, मॉल्स हो, या आपका वर्क प्लेस हो, इंडस्ट्री हो, कंस्ट्रक्शन साइट हो, कहीं पर भी तो प्रिपेयर्डनेस कराएंगे। तो हम क्या करेंगे, अपने जितने भी स्टाफ मेंबर्स हैं उन सबको इंस्ट्रक्शन देंगे, रिटर्न इंस्ट्रक्शन कि ड्रिल का प्रोसीजर क्या है, कैसे आपको ड्रिल करनी है। उसके बाद उन्हें हर इक्विपमेंट से इंट्रोड्यूस करा के एक्सटिंग्विशर चलाना सिखाएंगे, हाइड्रेंट पॉइंट पे कैसे फिट किया जाता है, हॉस पाइप, वो सारी चीज़ें उनको सिखाएंगे। सब कुछ सिखा के क्या होगा, इमरजेंसी ड्रिल के लिए वो तैयार हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि हम उनको सारी चीज़ें बता देंगे कि ये जो भी मीटिंग हम रखेंगे उसमें हम ये बता देंगे उनको कि ये ड्रिल से आपको क्या-क्या बेनिफिट्स होने वाले हैं, और उस ड्रिल के सारे पॉइंट्स, इमरजेंसी ड्रिल जो है उसके सारे पॉइंट्स इंक्लूड करा देंगे कि अगर आग लगती है तो आपको ये ये एक्सटिंग्विशर उठाना है, ये वाली फायर है तो ये आपको एक्सटिंग्विशर लेना है, ठीक है। तो जब ये सब वो सीख जाएंगे तो वो इमरजेंसी ड्रिल के लिए तैयार हो जाएंगे, ठीक है। तो क्यों कराएंगे ये? जिससे कि वो फिज़िकली भी ट्रेंड हो। मेंटली उन्हें पता है कि क्या करना है, पर फिज़िकली भी तो ट्रेंड होना ज़रूरी है, जिसकी वजह से वो एक्सटिंग्विशर चलाना सीखें। अभी उन्हें ये पता है एक्सटिंग्विशर है, आग लगेगी तो इसे चलाना है। लास्ट टाइम क्या हुआ, उन्हें चलाना ही नहीं आया तो फिर क्या कर सकते हैं। तो इसीलिए ड्रिल जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्हें ट्रेनिंग देना भी बहुत ज़रूरी है जितने भी स्टाफ मेंबर्स हैं उनको। अब हमने क्या किया, सबसे पहले तो प्रिवेंशन दिए, किस तरीके से हम प्रिवेंट कर सकते हैं। स्मोक, जो स्मोक डिटेक्टर है, फायर अलार्म है, स्प्रिंकलर है, इन सबको लगा के हमने प्रिवेंशन दिया कि अगर आग लगना शुरू होगी तो तुरंत हम कुछ कर लेंगे। अब मान लीजिए बाय चांस इन केस आग बढ़ गई है तो हमें एक फायर एक्शन प्लान तैयार करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, हमें पैनिक नहीं होना है, फायर अलार्म बटन जो है उसे प्रेस कर देना है। सेकंड, फायर ब्रिगेड के लिए कॉल कर देना है एज सून एज पॉसिबल, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी हमें कॉल कर देना है, ठीक है। जिस भी बिल्डिंग में आप हैं वहाँ से इमरजेंसी एग्जिट जो भी आपके पास है, क्योंकि इमरजेंसी एग्जिट्स भी इवैक्यूएशन प्लान में इंक्लूड रहते हैं तो आपको पता रहेगा और वो हर जगह लगे होते हैं। तो आपका जो भी नियरर इमरजेंसी एग्जिट है वहाँ से आपको बाहर जाना है। अब आप ये नहीं आग लग रही है तो अपना सामान कलेक्ट करने में लगे हैं, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको पहले अपनी जान बचानी है। अब आप एक बार अगर बिल्डिंग से बाहर निकल गए हैं तो वापस बिल्डिंग में ना आए, ठीक है। सब लोग कहाँ पहुँचे, असेंबली पॉइंट पर पहुँचे जितनी जल्दी हो सके, जैसे सारे लोग एक जगह इकट्ठा हो सकें, ठीक है। और कभी भी आग लगी हो तो लिफ्ट का यूज़ ना करें। इस तरीके से एक फायर एक्शन प्लान तैयार रहता है, जिसकी, जिससे क्या होगा, कोई अननोन पर्सन भी आया होगा तो वो इस प्लान को देख के अलर्ट हो जाए और उसे पता चल जाए कि स्टेप मुझे क्या लेने हैं, ठीक है। तो ये साइकिल कैसे चलेगी, सबसे पहले हमें पैनिक नहीं होना है, अलार्म बटन जो है उसे प्रेस कर देना है, फायर ब्रिगेड को कॉल कर देना है, बिल्डिंग से बाहर निकलना है, हमें अपना सामान कलेक्ट नहीं करना है। उसके बाद हमें लिफ्ट यूज़ नहीं करनी है, असेंबली पॉइंट पर पहुंच जाना है जितनी जल्दी हो सके। उसके बाद हमें बाहर आने के बाद एक बार वापस अंदर उस बिल्डिंग में नहीं जाना है, ठीक है। तो ये हमारा है फायर एक्शन प्लान। अब फायर एक्शन प्लान के बाद एक एवैक्यूएशन प्लान भी तैयार करेंगे, जिससे क्या होता है, हम जो भी हमारी बिल्डिंग है उसका एक मैप रहता है, उस मैप पे इंडिकेट कर देना साइन से कि यहाँ पे ये एवैक्यूएशन मतलब एग्जिट डोर है। एवैक्यूएशन होता है वो जगह छोड़ने का तरीका। तो क्या होता है, एक मैप रहता है, उसमें कुछ पॉइंट्स इंक्लूड रहते हैं और बिल्डिंग्स में भी वो इंक्लूड रहते हैं कि इन साइन से आपको इजीली पता चल सके कि आपको क्या स्टेप लेना है। तो वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए, कुछ इस तरीके के साइन रहते हैं, इस तरीके के साइन रहते हैं, जैसे कि इमरजेंसी एग्जिट, ये इवैक्यूएशन लाइन, फायर एग्जिट किधर आपको जाना है, ये एरो से इंडिकेट रहता है, असेंबली पॉइंट क्या है, इमरजेंसी एग्जिट, ठीक है, ये सारे पॉइंट्स रहते हैं। उसके बाद असेंबली पॉइंट का ये साइन रहता है, ठीक है। फिर ये सारे असेंबली पॉइंट के साइन हो गए। और जब भी आग लगी हो तो हमें क्या किसी भी लिफ्ट का यूज़ नहीं करना है। फायर अलार्म का किधर लगा हुआ है उसका ऐसा साइन रहता है, और फायर एक्सटिंग्विशर किधर है वो भी इवैक्यूएशन प्लान में जो भी आपकी बिल्डिंग का स्ट्रक्चर मैप पे है, मैप जो बना रखा है उस पर ऐसे इंक्लूड रखा जाता है, इंक्लूड किया जाता है, जिसकी वजह से आप इजीली वो रास्ते पर जा सकें। ठीक है, तो हमारी जो ड्रिल की जाती है, जो मीटिंग की जाती है Emergency planning के लिए, उसमें क्या रहता है, यही सारे पॉइंट डिस्कस किए जाते हैं कि हम कैसे safety प्रिकॉशन ले सकते हैं और उसके बाद इमरजेंसी कैसे हम, इमरजेंसी अगर आती है तो हम कैसे सारे लोग इकट्ठे होके इसको ठीक से हैंडल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था इमरजेंसी के बारे में, Emergency planning के बारे में आज का पॉइंट। So thank you.